कहानी की शुरुआत होती है जहाँ पर कि हमें बताया जाता है कि बहुत समय पहले एक रानी थी जिसके पास बहुत सारी शक्तियाँ थी और वह किसी को भी छूकर उसको मार सकती थी। लेकिन वहाँ का जो जर्नल था उसको पहाड़ के नीचे दफना देता है ताकि वो उसका साम्राज्य आगे बढ़ने से रोक सके। जहाँ पर रिचर्ड नाम का बंदा उसको ढूँढने के लिए गया, लेकिन वो बहुत ज़्यादा ढूँढने पर भी उसको नहीं मिली। इसके बाद रिचर्ड भी कभी घर लौट कर नहीं आया। रिचर्ड की एक छोटी सी प्यारी सी बेटी थी जिसका नाम लॉरा था। लॉरा आज काफ़ी बड़ी हो चुकी है और वह बॉक्सिंग में चैंपियन है। अब जहाँ पर लॉरा के पास उसके फादर की बहुत सारी प्रॉपर्टी थी। लॉरा को बचपन में यही बताया गया कि उसका फादर मर चुका है, लेकिन लॉरा कभी भी इस बात के ऊपर विश्वास नहीं करती। अब जहाँ पर लॉरा के पास बिजनेस वूमन पार्टनर आती है जो लॉरा को कुछ पेपर साइन करने को कहती है, लेकिन लॉरा मना कर देती है। लेकिन वो समझाती है कि अगर तुमने साइन ना किए तो तुम्हारी सारी प्रॉपर्टी चैरिटी में चली जाएगी, जिस कारण लॉरा साइन कर देती है। अब जहाँ पर लॉरा के पास एक बंदा और आता है जो लॉरा को कहता है कि ये लो पापा की पजल। जब लॉरा उस पापा की पजल को सॉल्व करती है तब उसको एक मैसेज मिलता है जिसको रीड करने पर लॉरा वहाँ पहुँच जाती है जहाँ पर कि उसके पापा का सारा सामान रखा हुआ था। अपने पापा के टाउन में जाने के बाद लॉरा को अपने पापा का नाम लिखा हुआ मिलता है, जिसको टच करने पर वो वहाँ पर एक लॉक को देखती है जिसमें वो एक की लगाकर वहाँ पर पहुँच जाती है जहाँ पर उसका पापा अक्सर अपना समय बिताया करता था। जहाँ पर लॉरा को काफ़ी चीज़ें देखने को मिलती है जो काफ़ी औसम होती हैं। तभी वहाँ पर लॉरा को उसके पापा का कैमरा मिलता है जिसमें उसकी वीडियो फुटेज चल रही थी। उसका पापा बताता है कि मुझे ईविल रानी के बारे में पता चल गया था और मैं उसको ढूँढने के लिए गया और मैं तुम्हारी मदर को जो कि मर चुकी थी उसको भी शक्तियों के जरिए वापस लाना चाहता था, लेकिन मैं ऐसा करने में फेल हो गया। और अब तुम्हें मेरा एक काम करना है, जो भी मैंने जानकारी ईविल रानी के लिए इकट्ठी की है तुम्हें उसको डिस्ट्रॉय करना होगा, आज कोई भी ईविल रानी के पास ना पहुंच सके। इसके बाद लॉरा वहां का सामान देखने लगती है। अब उसको पता चलता है कि उसके फादर की किसने हेल्प की थी। इसके बाद लॉरा अपने पापा का कुछ सामान गिरवी रखती है और कुछ पैसे लेकर हांगकांग के लिए निकलती है। वो वहां पर अपने पापा का जो जहाज है जिससे उसने सफ़र किया था वो उसको ढूंढने लगती है, लेकिन वहीं पर उसको कुछ गुंडे मिल जाते हैं जो उसका बैग छीनकर वहां से भागने लगे। लॉरा भी उनके पीछे भागती है। अब जहां पर गुंडों को नहीं पता था कि वो बॉक्सिंग चैंपियन है, इसीलिए वो आसानी से उन लोगों का सामना करती है और उन लोगों को पीटने के बाद अपना बैग वापस ले लेती है। अब वो अपने पापा के एक दोस्त के बेटे से मिलती है जो उसको बताता है कि तुम्हारे पापा के साथ मेरा पापा भी गया था और दोनों ही लौट कर नहीं आए। लॉरा अब अपने पापा को किसी भी हालत में ढूंढना चाहती है तो वो उसको कहने लगती है कि हम साथ मिलकर तुम्हारे और मेरे पापा को ढूंढते हैं। इसके बाद ये दोनों सफ़र के लिए निकल पड़ते हैं। लॉरा अपने पापा की पजल्स को सॉल्व करने लगती है और उसको पता चलता है कि उसके पापा के अलावा भी बहुत सारे लोग उस रानी के पीछे पड़े थे और वह कुछ और पजलों को सॉल्व करती करती ही सो जाती है। लेकिन अचानक उनके शिप को एक झटका लगता है जिससे कि वो जाग जाती है। उसका दोस्त बताने लगता है कि आगे बहुत ज़्यादा तेज़ लहरें हैं और हमें जल्दी से इस जहाज़ में से निकलना होगा। लॉरा अपने पापा की सारी पजल और सामान को समेटने लगती है, लेकिन इसी के बीच जो जहाज़ है पूरी तरह से पलट जाता है। लॉरा तो उस जहाज़ में से बाहर निकल जाती है, लेकिन जब वो पानी में डूब रही थी, अचानक वो बेहोश हो गई। अब हम लॉरा के पास कुछ गुंडों को नोटिस करते हैं। एक गुंडा लॉरा को बताता है कि तुम्हारे पापा को मैंने यूँ ही मार दिया क्योंकि मैं भी उस रानी को प्राप्त करना चाहता था। इसके बाद वहाँ पर उसका दूसरा दोस्त भी मौजूद था जो लॉरा को वहाँ से भागने को कहता है। जब लॉरा वहाँ से भागने लगती है तो भागती भागती वो एक समुद्र में गिर जाती है। इसी के बीच वो वहाँ से डूबने वाली होती है, लेकिन अचानक वो एक टूटे हुए प्लेन को पकड़ती है, लेकिन जहाँ पर टूटा हुआ प्लेन भी उसका साथ छोड़ देता है। लेकिन वो टूटे हुए प्लेन के ऊपर से भागती है और प्लेन के मेन सर्किट को पकड़ लेती है। लेकिन जहाँ पर जो प्लेन था वो दोबारा से गिरना स्टार्ट कर देता है और वहाँ से टूटता हुआ पानी में गिरता है। लेकिन वहीं पर उसको एक पैराशूट मिल जाता है जिसके जरिए वो जंगल में लैंडिंग करती है। अब जहाँ पर काफ़ी रात हो गई थी और वहाँ पर कोई भी नहीं था। अब लॉरा वहाँ पर एक आदमी को भागता हुआ देखती है। उसको पता चलता है कि ये उसके फादर हैं। लॉरा अपने फादर को देखकर काफ़ी खुश होती है। लॉरा के फादर को वो बताती है कि जो मेरा सामान है वो मुझसे गुंडों ने छीन लिया। लॉरा का फादर काफ़ी गुस्सा करता है। वो कहने लगा कि मैंने लॉरा तुम्हें सामान डिस्ट्रॉय करने को बोला था। इसके बाद लॉरा अपने पापा के साथ उन गुंडों का सामना करने के लिए जाती है। वो अपने तीरों के साथ काफ़ी गुंडों को मार गिराती है। लॉरा और उसका फादर वहाँ पर पहुँच जाते हैं जहाँ पर कि ईविल रानी का टॉम था। वो वहाँ पर उस पजल को सॉल्व करने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन वहीं पर मेन लीडर आ जाता है जो उसके पापा को पकड़ लेता है। अब वो लॉरा को पजल सॉल्व करने को कहते हैं। जैसे ही लॉरा पजल सॉल्व करती है, ये सारे लोग अंदर चले जाते हैं जहाँ पर काफ़ी अंधेरा होता है। वहीं पर एक गलत कदम रखने के कारण एक गुंडा मारा जाता है। वहाँ पर इनको काफ़ी स्केलेटन भी देखने को मिलते हैं। अब इन लोगों के पास एक और बड़ा पजल सामने आता है। अब जब ये इस पजल को देख ही रहे थे तभी दरवाज़ा बंद हो जाता है और इनकी जो ज़मीन है टूटना स्टार्ट कर देती है। ये सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए भागने लगते हैं। लॉरा भी गिरती गिरती बचती है। तभी इनको पता चलता है कि इनको पजल सॉल्व करना होगा, तभी ये जहाँ से निकल पाएंगे। लॉरा जब उस पजल को सॉल्व करने लगती है तो वहाँ पर बहुत सारे स्टोन्स को लगाती है, लेकिन कोई भी स्टोन उस लॉक में फिट नहीं आता। इसके बाद लॉरा को पता चलता है कि हमें रेड और ब्लू स्टोन को मिलाकर ग्रीन स्टोन बनाना होगा, जो कि आज़ादी का कलर है। और ऐसा करते ही जो दरवाज़ा है खुल जाता है। दरवाजे को खुलते ही जब ये लोग आगे जाते हैं तब इन लोगों को वो टॉम मिल जाता है जो कि उस रानी का होता है। रानी के टॉम को खोलते ही वो एक इंसान लग रही होती है, लेकिन देखते ही देखते वो एक स्केलेटन में बदल गई। एक बंदा जब उसको छूता है तो उसको इन्फेक्शन हो जाता है, जिस कारण उसकी बुरी तरह से मौत हो जाती है। अब जहाँ पर लॉरा को पता चलता है कि जो ये रानी है वो इंसान थी, ये कोई ईवल नहीं थी और इसको एक इन्फेक्शन हो गया था जिस कारण इसने खुद को ही सेक्रीफाइस कर दिया था। लेकिन जहाँ पर लीडर उनकी बात मानने को तैयार ही नहीं था, इसीलिए वो वहाँ पर उस स्केलेटन की उंगल को काट लेता है और अपने पास रख लेता है। लेकिन इसी के बीच उस रानी के कुछ लोग वहाँ पर आ जाते हैं और जहाँ पर लॉरा के ऊपर ही हमला करने लगते हैं। इस फाइट के दौरान लॉरा के फादर को एक बंदा टच कर देता है और उसको भी वो इन्फेक्शन हो जाता है। अब जहाँ पर लॉरा जब अपने पापा के पास आती है तो उसका फादर बताता है कि तुम्हें इस सबको डिस्ट्रॉय करना होगा, नहीं तो ये सारी बीमारी दुनिया में फैल जाएगी। लॉरा अब अपने फादर को आखिरी अलविदा कहती है और वहाँ से भागने लगती है।
लॉरा अब जल्दी से भागती हुई वहाँ पर पहुँचती है, जहाँ पर उसको उसी लीडर से सामना करना पड़ता है जो कि उस उंगल को लेकर वहाँ से भाग रहा था। जहाँ पर उन दोनों के दरमियान खूब फाइट होती है और इस फाइट के दौरान लॉरा उस उंगल को उसके मुँह में ही डाल देती है और उसके बाद उसको लात मारकर स्केलेटन के बीच फेंक देती है। और ऐसा करते ही वहाँ पर जो उसने बॉम्ब लगाए थे वो भी डिस्ट्रॉय होने लगते हैं। सारा कैसल तबाह होने लगा था। लॉरा जहाँ से अब भागती भागती मेन गेट की तरफ आ जाती है, लेकिन बीच रास्ते में ही वो पहाड़, लेकिन बीच रास्ते में ही छलांग लगाने पर वो गिरने वाली होती है। लेकिन वहीं पर उसका वही दोस्त, लेकिन जहाँ पर उसका वही दोस्त आ जाता है जो कि लॉरा को पकड़ कर बाहर लेकर आता है। अब जहाँ पर उनको एक प्लेन मिलता है जिसको भी ये सारे, जिसको मिलकर ये लोग हाईजैक कर लेते हैं। अब सारे लोग इस प्लेन के जरिए वहाँ से निकल आते हैं और लॉरा भी अपने घर पहुँच गई थी।